हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं चैनल के से हो आप लोग आई हूप आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो आज हम बनाएंगे चैनल रसगुला और आज मैं आपको सारे ट्रिक बताऊंगे जिसे कि बहुत ही बढ़ियां एस्पंजी रसगुले बनेंगे तो आप पूरा वीडियो जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर कर दीजेगा और साथ मैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजेगा ताकि मैं जब भी कोई ने वीडियो डालू हूँ तो सबसे पहले आपको नोटिपिकेशन मिल जाए तो देख सकते हैं कितना बड़ यहां कितना स्पंजी रसगुला बना है तो यहां मैंने एक लिटर फुल ग्रिम दूद लिया है इसके लिए आपको फुल फैट मिलकी लेना है आप बहें इसका भी दूद ले सकते हैं लेकिन आपको फुल फैट मिलक होता है वही लेना है कोई टॉंड वगर नहीं लेना है तो दूद को यहां पर हम बॉयल कर लेंगे तो गैस आउन कर लिया है मैंने और दोनों थैली दूद यहां पर हम डाल देंगे इसमें और मैंने यहां पर एक लिटर दूद लिया है दूद को हमें continue चलाती हुए बॉयल कर लेना है दूद को हम चलाते रहेंगे ने तो यह नीचे से लग जाएगा तो यहां देखिए दूद में अलका से अलका सब वयल आ गया है इसको हम पूरे अच्छी से उबाल लेंगे और यह लिजी यहां पर वयल आच गैस को आफ करेंगे हम इसको हमें जलाना नहीं हुए बस उबालना है तो दूद यहां पर उबल चुका है और एक बोलिय आने देना है गैस की और उसको थोरा से ठंडा कर लेंगे अभी हम इसको नहीं फाड़ेंगे क्योंकि अगर हम गरम दूद को फार देते ना तो छेना हाट हर जाता है तो इस झाओ गर्षेंट गरम रहना है रखना है और बीस परसेंट इसको ठंडा कर लें यह तो आप सफेथ सिरका भी ले सकते हैं इसको फारने के लिए दूसको तो यह हम दोनों निम्बू का जूस णिकाल लेंगे और जितना यहां पर निम्बू का जूस निकलेगा उत्ना ही हम इसमे पानी मिला देंगे मतलब जितना निम्बू का जूज है उतना ही इसमें हम पानी मिलाएंगे सेम क्वेंटरी में मिला देंगे इसको और इधर दूद भी थोरा ठंडा हो चुका है बस इतना ही ठंडा में करना है बस इसको मैंने 5 मिनट तक ही ठंडा करने के लिए रखा था इससे ज्यादा ठंडा नहीं करना है इससे क्या होता ने छेना बहुत ही बढ़ियां सौप्ट बनता है और सौप्ट बनता है तो इसका रशुल्ला भी बहुत ही बढ़ियां सौप्ट स्पंजी बनता है तो इस ट्रिक को आप धियान में रखेगा जब भी कभी आप शेना रिस्गुला बनाते हैं अब हम दो से तीन चम्मच करके डालेंगे इसमें निम्बू का जूस और इसको हम मिलाते रहेंगे एक ही साथ नहीं डालना है तो कई वार होता है कि थोड़े से निम्बू के जूस में ही दूद फट जाता है और जैसे दूद फट जाएगा इसमें हम निम्बू का जूस डालना बंद कर देंगे तो यहाँ पर मैंने सारा निम्बू का जूस डाल दिया है और यहाँ पर देखिए दूद भी फटना स्टार्ट हो चुका है बस एक मिनट हम इसका वेट करेंगे बस यह अच्छे से फट जाएगा तो यह लेचे यहाँ पर दूद काफी अच्छे से फट चुका है देखिए इस तरह से फटना चाहिए बिल्कुल पानी अलग दिखन चाहिए अब हम इसको कोई भी सूती कप्रे में छान लेंगे तो यहां मैंने नीचे बरतन रख दिया उपर से छननी और इसके उपर एक हम सूती कप्रा ले लेंगे और इसमें हम यहां पर छेना डाल देंगे पानी नीचे चला जाएगा और छेना इसमें रह जाएगा तो यहां मैंने सारा छेना इसमें डाल दिया है और ओपर से हम एक ग्लास ठंडा पानी डाल देंगे इससे क्या होगा जो इसका खटापन होता है वो भी निकल जाएगा और साथ में छेना ठंडा भी हो जाएगा तो एक ग्लास पानी समझेना को वोस कर लेंगे इससे इस पे जो निम्बू का जूच डाला है हमने उसका खटापन निकल जाता है अब हम इसका पानी हम अच्छे से निचोर लेंगे बिलकुल भी समें पानी नहीं रहना चाहिए आपको बहुत ही बढ़ियाँ से इसका पानी निचोर लेना है इस तरह से दबा करके और इसको हम बहुत ही बढ़ियां तरीके से निचोर लेंगे और ये जो आप देख रहे हैं न पानी ये दूद का जो हमने दूद खाड़ा है इसको आप फेकना मत इसमें बहुत ही ज्यादा मादरा में प्रोटीन रहता इसको आप सबजी में यूज़ कर सकते या है इससे आप आटा बूज सकते हैं बहुत ही । बढ़ी हैं सोफ्ट ही रोटी बनेगा तो इसको अ फैकने गा बिल्कुल भी य्मत छे-नक को यहांपर हम धाले में निकाल लेंगे तो यहाँ पर मैंने थाली में इसको निकाल ले अब मैं इसको हथेलियों से इस तरह से मैस करेंगे लगभग आठ से दस मिनट तक जब तक कि अच्छा ये चिगना सा ना हो जाए जैसे आठे का लूई होता ना उस तरह से कठा ना होने लगे और जो हाथों में चिपकरा भी हाथों में और थाली में चिपकरा ना बंद हो जाए तो बहुत ही बढ़ियां एडो की फूम में जब आ जाएगा ना तब तक हम इसको अच्छे से मसलेंगे तो यहां देखिए बहुत ही बढ़ियां से डो सा बन गया है डो जैसा और यह ना थाली में चिपकरा और ना ही हाथों में तो यहां पर छेना को हमने काफी अच्छे से मसल करके त्यार कर लिया है इसको लगभग 8-10 मिनट तक खूब अच्छे से मसल ना होता जिससे की बहुत ही बढ़ियां रसुला सोप्ट बनता है अब हम इसका छोटा-छोटा बॉल बना लेंगे तो छोटा या थोड़ा से बड़ा आप बना सकते अपने पसंद के हिसाब से तो हम यहां पर इसका मीडियम साइज का बॉल बना लेते हैं पहले हम हाथों को क्लीन कर लेते हैं तो यहां मैंने हाथों को क्लीन कर लिया है अब इसका हम मीडियम साइज का बॉल बना लेंगे और सारे छेने का हम इसी तरीके से बॉल बना लेंगे बिल्कुल गोल होना चाहिए कहीं से क्रैक नहीं होना चाहिए तो इस चीच का आपको धियान रखना है अगर इसमें क्रैक रहेगा तो जब आप इसको बॉयल करेंगे तो ये चासनी में मिक्स हो जाएगा तो क्रैक नहीं रहना चाहिए कहीं से तो यहाँ देखिए एक तयार है इसी तरीके से हम बागी का भी बना लेंगे और अलग हम इसको रख लेते हैं प्लेट में तो बोली बनाना है अपो बोल सेप में तो यहाँ देखिए दूसरा भी तयार है बागी का भी उसेम तरीके से हम बना लेते हैं और ये लिजे यहाँ पर मैंने horizonे का ball बना लिया इटने शेने से यहाँ पर लगवक 12 ball बन चुके हैं तो यहाँ पर यह 12 रसुलला इससे तैयार हो गया है medium sage का अब यहाँ पर हम चासनी बनाएंगे तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी चीनी लिया है और वजन में यह चीनी 500 ग्राम है इसके लिए यहाँ पर चार कटोरी इसमें हम पानी डालेंगे तो जितना चीनी लेंगे उससे डवल पानी डालेंगे तो आधा किलो चीनी के लिए एक किलो पानी एक लिटर पानी इसमें डालना है आपको तो यहां दो कप चीनी और चार कप पानी यहां मेंने डाल दिया है चीनी में हम चासनी में हम बॉयल आने देंगे gas की flame को high पे रखेंगे तो यह लीजिए यहां पर चासनी में boil आ चुका है और इसको हमें जलाना नहीं है बस इसमें boil आ चुका है अब इसमें यहां पर हम रसबुल्डे डाल देंगे तो यहां पर एक चीज का पुध्यान डखना एक इंग जो प्लिम को हाई पे डखेंगे, इसको थंडा नहीं lux कर लेंगे, लिया है तो हम थहुएं अभी पांच–छे मिनट ओचुका है एक वार इसको हम मिक्स कर देते हैं ताकि कहीं उपर से ये कच्चा न रह जाए तो उलट पलट कर देंगे ना तो हर तरप से ये अच्छे से कूख हो जाएगा और वापस से हम ढख देंगे देखिया अभी से ये 5-6 मिनट ही हुआ है कितना बढ़िया ये फूल करके बहुत ही बढ़ा बढ़ा हो गया इसे फूल करके डबल साइज में हो जाता है तो ये लिचे यहाँ पर 10-12 मिनट हो चुका है इसको बॉल करते हुए और चासनी भी पहले से गाड़ी हो गई थोड़ी सी और रसुल्ला का साइज देखे कितना बढ़िया ये फूला है और कितना अच्छा बढ़ा बढ़ा हो गया है और कितना ज्यादा सौप्ट आप देख सकते हैं गैस को आफ कर देंगे और इसको हम दो गिंटेक लिए रख देंगे ठंडा होने के लिए या फिर फ्रिज में रख सकते हैं क्योंकि रसुल्ला ठंडा ठंडा ही खाने में अच्छा लगता है तो इसको आप पूरी तरीके से ठंडा कर लिजे इसके बाद इसको सर्व कर बहुत ही बढ़ियां बहुत ही बढ़ियां सौप्ट एकदम स्पंजी रसुल्ला बनेगा बिल्कुल हलवाई जैसा और हमेंसा आप इसी तरीके से घर में बनाएंगे एक बार ये तरीका आप जरूर ट्राय कीजेगा आपको काफी पसंद आएगा और ये देखिए मैं आप को दिखा दे रही हैं पर दबा करके कितना बढ़ियां स्पंज बना है तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें सेयर करें अपने फैमली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलें मि ते आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए